दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। jharkhand tet को लेकर एक थोड़ी सी मायूस करने वाली खबर है, जिसका इंतजार हमें था और कहीं ना कहीं शक लग भी रहा था, क्योंकि अब जो इलेक्शन है उसको लेकर चीजें बढ़ रही थी आगे, कि जो jharkhand tet की फॉर्म आपको यहाँ पर भरी गई है, जिसके एग्जाम होने की आपको बात थी, जिसका एग्जाम बोला जा रहा था कि सितंबर में ही हो जाएगा, तो अभी अब उसका एग्जाम इमीडिएट नहीं होगा, अब इसका एग्जाम इस वर्ष नहीं हो पाएगा, यानी कि अगले दो महीने में नहीं हो पाएगा, दिसंबर तक, उसके बाद होगी, अगले वर्ष होगी यानी कि। तो क्या है न्यूज एक बार आप देख लीजिए। राज्य में आठ वर्ष बाद jharkhand tet की प्रक्रिया शुरू की गई थी, लेकिन समय रहते नियमावली में संशोधन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई, जिस वजह से इस वर्ष भी JTET की आयोजना आयोजित होने की संभावना नहीं है। परीक्षा को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने आवेदन भी मंगा लिए थे और राज्य भर के लगभग चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन भी किया। अभ्यर्थी ने परीक्षा के सिलेबस और सभी विषय के अलग-अलग पास करने के प्रावधान में बदलाव की मांग की थी। वहीं से मेन प्रॉब्लम शुरू हुआ था, क्योंकि सिलेबस बहुत ही उल्टा पुल्टा दे दिया था। अभ्यर्थी का कहना था कि सिलेबस और परीक्षा में पास करने का प्रावधान एनसीटीई की गाइडलाइन के अनुरूप नहीं है। बाद में शिक्षा विभाग ने अभ्यर्थियों की मांग के अनुरूप नियमावली में बदलाव का निर्णय लिया। इसके लिए कमेटी गठित की गई। कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार सिलेबस और परीक्षा पास करने को लेकर तय प्रावधान में बदलाव करने की तैयारी शुरू की गई, लेकिन प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी। तो दो हज़ार सोलह के बाद वो हुई नहीं थी। अभी यहाँ पर नियमावली में संशोधन को लेकर जो मामला फंसा, उस वजह से अब यहाँ पर ये रुक गई है। तो फिलहाल राज्य में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, संभावना जताई जा रही है कि अब नई सरकार गठन के बाद ही नियमावली में बदलाव की प्रक्रिया हो पाएगी, क्योंकि नियमावली में बदलाव सरकार करेगी। एक चीज ध्यान रखिएगा, फॉर्म भरा गया है तो परीक्षा हो सकता है, पात्रता परीक्षा कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन अगर नियमावली में बदलाव है तो वो सरकार करेगी और अब नई सरकार गठन के बाद ही नियमावली के बदलाव होगी। सिलेबस में बदलाव के बाद अभ्यर्थियों को कम से कम एक माह का समय देना होगा। वही फरवरी से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा है, ऐसे में अब मैट्रिक इंटर की परीक्षा के बाद ही झारखंड परीक्षा जो है पात्रता परीक्षा होने की संभावना है। तब मान के चलिए कि अगले वर्ष यानी कि अब अप्रैल सब में आप अनुमान लगा सकते हैं कि फरवरी में परीक्षा है, तो अगर फरवरी में भी घोषित करें तो मार्च लास्ट में या अप्रैल में मिनिमम वो ले सकता है, उससे पहले संभावना नहीं है। तो ये jharkhand tet की है, लेकिन ध्यान रखिएगा जो भी लोग सिलेबस को देखे थे तो सिलेबस वो ठीक था भी नहीं, उसमें बदलाव जरूरी भी था, तो बाकी वो चीजें, बाकी आप अलग-अलग स्टेट में जो अभी चीजें निकल रही है उसको लेकर प्रिपरेशन आप जरूर करिए, क्योंकि जो आप पढ़ाई कर रहे हैं टेट में एक सबसे बड़ी ब्यूटी है कि हर वो एग्जाम में आपको वो काम आ जाता है। और झारखंड में ही सिर्फ एक अदना सा सिलेबस दे दिया था और वो सिलेबस बदलेगा इसकी भी गारंटी थी और बदलेगा ही आगे, और वो नॉर्मल सिलेबस होगा। तो आप अलग-अलग जो जैसे सीटेट है या अलग-अलग जो आपका जैसे बिहार में मौका है, आपको रीट में मौका है, है ना, मध्य प्रदेश में है और हरियाणा में है, अलग-अलग जगह पे जो चीजें आ रही है उसमें आप शामिल होइए और अपने आप को बिल्कुल आगे लेकर चलिए।
और आप लोग जो भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब की बैचेज आपको पीडब्ल्यू पर मिल जाएगी। और पीडब्ल्यू पर अभी एक ऑफर भी चल रहा है दिवाली को लेके कि कोई भी बैचेज है उस पर अप टू 85% तक का ऑफ है, और टीचिंग महापैक जिसमें सभी बैचेज होते हैं उसमें डबल वैलिडिटी है। तो आप लोग प्रिपरेशन करिए, JTET के आगे और भी कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो हम उसको जरूर आपके साथ शेयर करेंगे। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।